त्वचा को खूबसूरत बनाने के लिए लोग न जाने कितने ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कोई भी प्रोडक्ट परमानेंट ब्यूटी नहीं देता है। लेकिन अगर आपको त्वचा की चमक हमेशा बरकरार रखना चाहते हैं या खोई हुई चेहरे की चमक को वापस लाना चाहते हैं तो आपको चार काम जरूर करने चाहिए सुबह उठकर। इस वीडियो में बताए गए टिप्सों को अपनाने के बाद हर कोई आपकी खूबसूरती का राज पूछेगा, तो चलिए जानते हैं वो कौन से राज हैं। पहला है ड्रिंक पिएं। ज़्यादातर लोग सुबह की शुरुआत चाय या कॉफ़ी से करते हैं, लेकिन इसकी जगह आपको सुबह उठते ही एक गिलास पानी का सेवन करना चाहिए। शरीर को हाइड्रेट करने का यह बेहतरीन तरीका है और इससे वेस्ट मटेरियल बाहर निकालने में भी मदद मिलती है। आप पानी के साथ नींबू और शहद भी डाल सकते हैं। अगला है, हर सुबह त्वचा का ग्लो वापस लाने के लिए आपको skin care routine के चार स्टेप्स को ज़रूर फॉलो करने चाहिए, जिससे आपको क्लींजर की मदद से चेहरे को साफ करना, एंटीऑक्सीडेंट और अल्कोहल फ्री टोनर लगाना, मॉइस्चराइजर लगाना और सनस्क्रीन का उपयोग करना शामिल है। ये स्टेप्स आपकी त्वचा को साफ करने, त्वचा को हील करने, मॉइस्चराइज करने और सुरक्षा प्रदान करने में मदद करेंगे। अगला है, त्वचा का ग्लो आपके ब्लड फ्लो पर निर्भर करता है, जिससे त्वचा को पर्याप्त मात्रा में पोषण मिलते रहता है। इसलिए आपको हर सुबह आधा घंटा एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए, जिसकी मदद से शरीर में टॉक्सिन्स निकलते हैं और कोलेजन का उत्पादन बढ़ता है। कोलेजन एक प्रोटीन है जो त्वचा को स्ट्रक्चर बनाए रखने में मदद करता है। अगला है, ब्रेकफास्ट पर फोकस जरूर करें। भारत में ब्रेकफास्ट पर काफ़ी कम ध्यान दिया जाता है। अधिकतर लोग सुबह के समय कुछ भी खा लेते हैं, लेकिन त्वचा को स्वस्थ और दमकता हुआ बनाने के लिए आपको स्वस्थ ब्रेकफास्ट करना चाहिए, जिससे आप साबुत अनाज, प्रोटीन, फल, सब्जियां और हेल्दी फैट्स शामिल हो। हेल्दी ब्रेकफास्ट आपके वजन को संतुलित बनाने और इम्यूनिटी बढ़ाने में भी मदद करता है।